हेलो काईज वरकों बैक टो मैं चैनल हो पिला गड़ अपी देख में मस नहाँ अगर हो चुक रेड़ी और में को करना थे शैंपू के बाल हो गया थे बहुत गंदे क्यों कि गर्मी में ना दो तीन नी में बाल बहुत गंदे हो जा रहे हैं तो मजबुरन धोना पड़ उपर से यहां पानी के इतनी प्रॉब्लम में कि यहां नहाना ही बहुत बड़ी बात हो जा रही है लेकिन क्या कर सकते हैं बाल भी ज्यादा दिन तक गंदा नहीं चोड़ सकती कि बहुत उससे न तूटने ल सुमान जब कर देंब कर दो रहा है लेकिना यहायर होटा है मैं कटा लेती हूं तो अब ही देख को ब कमेंने छे मैं पTP शायर ही शायर मैं कुल वावेट कीका और सो के बाद कि में ही जो चेस्मा से, टूर गया था तो बहुत सो कॉमेंट आया था इंस्टा पे भी और फिर यूटूब पे भी कुछ का आया था कि भाई मैं अपने चस्म को फेवे क्विक से चिपका सकती हूँ तो मैं भी सोची कि चलो ठीके देखते हैं अगर बन जाता है तो क्या ही प्राब्लम है तो उसके लिए मैंने ले आया है ये रहा पर तो ये देखरो ये रहा मेना चस्मा जो कि तूड़ गया है मैं अब जब घर से आरती न गाउं से तो मैंने इसको रखा था अपने बैग में वो भी कवर बॉक्स के अंदर रखा था पता ने फिर भी कैसे टूड़ गया और उसके बाद फिर मैं कल लाई एक फेविक क्विक तो ये देखो अब इसको देखते चिपका करके कि सच में चिपकेगा या पता नहीं तो ठीक है बने दे मेरी मेरी वीडियो में मैं इसको अब पहले उपन कर लेती हूँ तो ये दिखो अभी मैंने ले लिया सिजर आप रहले मैं इसको फाल यँगी एक बर मैंने पता क्या था मैं अपने हाथेよろしく का लिया था बच्पन में बच्पन उसको नहीं बोल सकते हां थोड़े मैं बड़ी हो गई थी बच्पन के बाद लेकिन उसके बावजूद मैंने फिविक्विक्स से मैं अपना सांडल चिपका रही थी तूड़ गया था तो ममी नी बोले कि ठीके फिविक्क ले लो चिपका लो फिर मैं उसको लीए औ कि बहुत मुस्कित सुड़ाना पड़ा तो थोड़ा से में को डर भी लगता है तो अब ये देखो देखते हैं पाच रुप का फेवर किसे काम चल जाता है ऐसे तो मैं नया लूंगी पर पहले जो खराब हो गया है पहले उसको बना ले मैं बहुत दिन से लाइटर खोच रही हूं मैं को नहीं मिल रहा है और मतलब दुकान में मांगनी मैं सर मारा क्योंकि लोग बोलें कि भाई मैं स्मोकिंग करती हूं क्या है जो मैं को लाइटर चाहिए पर मैं कुछ-कुछ वीडियो बनाना है उसके वज़े से मैं को लाइटर चाहिए अब मैं सोच रही कहां से लूँ यह देखो इस तरीके से कुछ यह ब्रेक हो गया है बीच में सही तो देखते यह चपकता है या नहीं अब देखो पहनने के बाद मैं तो इस पर दो तीन रील वगरा भी बना दी वीडियो वगरा तो देखो पहनने के बाद कुछ ऐसा लग रहा इसका ने शेड में को बहुत अच्छा लग रहा था इसके वज़े से मैंने इसको लिया था अब देखते हैं कुछ अब तो लूँगी तो पहर दुसरा ही लूँगी फिर से ऐसा लेने कोई मतलब है नहीं तो बस यह चिपक जाए अब को क्या लगते है चिपक जाएगा या नहीं चिपकेगा मेरे तो जित्ते बार बे एरिंग्स टूपते हैं मैं यही करते हूं फेवी कॉले फेवी कुकसा चिपकाती हूं कुछ दिन चलता है और फिर वैसी हो जाता यह तो चिपक ही नहीं रहा है मैं को लगता कि यह नहीं चिपकेगा मेरे फेवी कु मुल फेश्ट जाएगा हलका तो चिपका है पर पता नहीं कितने टाइम तो किये रहेगा इसको थोड़ा देर रखना पड़ेगा ना तो मैं पहले इसको चिपका ले रही हूँ और इसको थोड़ा देर छोड़ देते हैं उसके बाद देखते हैं यह चिपकता है या ने चिपकता है बई चिपक तो गया है और अधर देखो मेरे face थोड़ा वूभी डामेज हो रखा या गर्मी के वज़े से कुछ करने का मन नहीं हो रहा कुछ लगाने का मन नहीं होता है किया कर समझ में नहीं आ रहा और जो तो फेसल मसाज होता है नम भी मैंने छोड़ दिया हैं ड़र में में कुछ में करने का इमनल ही अब देखते है कि Jewish कि लुँ ने मैंने सुपोर्ट क्रोंड प्लीज तो अभी देखो कि इधर सब्सक्रीट ब声 तो अब ही तो अदेख है यह था धर चीनी के लिए और जब यह सूप जाएगा उसके बाद फिर देखेंगे कि यह सच में काम आया या नहीं और इधर देखो इधर मैंने रख दिया है यह फेवे कुई को उपर से तो डालनेगा मैं कोई जर्रत लग नहीं रहें वैसे यह लगभग हो गया है मेरे खयाल से तो पर ठीक है थोड़ा दे सेफटी परपस इसको छोड़ देते हैं कुछ और देख लेते हैं तब तक यहां देखो इधर पापा के कपड़े थोड़े बिखरे पड़े हुए हैं यह सारे पापा के नयवाले शर्ट हैं जोगी पापा कर देख रहे थे की दो क्या लगता है कि match हो यह यह नए यह को लगा कि दोनोंका टेक्शण अलग है इसमें Commission का पैटन है और इसका दूबब डिफटरट ऑर कलर बेदोंका डेखो कि पर हां मतलsteps अब जो लोग इस इसके लिए ने तो लगभग सेमी है और उसके बाद फिर यह वाइट कलर की कॉटन शर्ट अभी गर्मी में तो भाई वाइट बहुत अच्छा होता है और अरामदाई भी होता है गर्मी के लिए तो यह देखो पापा का शर्ट तो फिलहाल तो भाई जैसे पापा टांग ये थे मैं भी वैसे टांग दे रहे हूँ बाद मैं इसको एड़िस्ट करूँगी तो अब मैं पहले इसको हैंगर में ही लगा दे रहे हूँ मेरा एक कुरती देखो अभी तक हैंगर में ही लगा हुआ है इसको मैं पहले उठा आग पापा इसको अल्टरेशन के लिए लाए थे गाउं से अभी लेकिन इसमें अल्टरेशन के कोई जरत नहीं पड़ा तो अब इसको एज़टल से पहनेंगे वो तो इधर अभी मेरा बेट हो गया है खाली और भाई लाइट का है भरोसा रहता नहीं है तो यह पंक्खा तो इहां इंपॉर्टेंट है एक यह देखो यह है मेरे पास हैंड सानिटाइजर लेकिन यह पता नहीं इसका स्प्रेय ही काम नहीं कर रहा है इस तरीके से पानी जैसा यह फेक रहा है मतलब है यह लेकिन उसके बाद दि मतलब प्रॉपर इसमें नहीं आ रहा है पर इसमें ऐसा कुछ दिया नहीं है अब इसको पता नहीं होल करके दूसरी डबमें डालना पड़ गया क्योंकि अगर आपको हलका से अलर्जी भी होता है तो आप इसको यूज कर लो ना तो बहुत अच्छा होता है यह मतलब तुरंत आपको जैसे मेरे एक फ्रेंड थी ना तो उसको अलर्जी हो जाता था बार-बार तो वह एलगरा लेती थी या कोई भी दवा मैंने बोले कि भा कर लगा और उसको दवा खाना पड़ता था फिर मैंने बताए कि इसको तुम लगा और ठीक हो जाएगा और सच में उसका त्योड़े तिर बास इसको रहा तो तो यह में को बहुत अच्छा लगा पर अब यह काम ही नहीं कर रहा तो गाइस अभी देखो मेरा मन हो रहा था दही पीने का में को नमक के साथ दही वैसे अच्छा लगता है इसमें दही वह में जमाई थी तो सुबह वह यूज के थी और बाकी इता बचा हुआ है तो मैं सोच रही हूं कि इसका थोड़ा सरबत बना के मैं पीलूं तो यहां पर यह ना में को नमक वाला से ज्यादा वैसे में कोई मीठा जादा पसंद नहीं है पर कुछ कुछ चीज जो है जो में को मीठा में ही पसंद आता है जैसे में एक यह हो गया तो इसमें मैं ठंडा पानी मिला दिया और अब इसको बस बढ़ियां से इसको शेक करके अब देखो इसको बढ़ियां से चला लेंगे औ तो गर्मी में तो यही सब राहत है नहीं तो क्या रही बोले इतना गर्मी है कि हालत खराब हो जा रहा है एखे скоро पंप की सु झाय नितना पानी पीतर कहाँ चला जा रहा है समझ में नहीं आ रहा है तो यह देखो लग बख बंगया है ज़्याद़ कंडेंस में पसंद नीहें हर जो हदो लिओidd जैसा है अच्छा लगता है तो उसमें एक दम डाल दिये चिनी वगर और खा लिये लेकिन अभी में को हलका लसी के जैसा ही पीना पसंद है तो यह हो गया बिल्कुल तयार क्योंकि अब इसमें कोई भी सक्कर नहीं आ रहा है तो अब मैं चार इसको पीने तो बन चुका मेरा सरबत थोड़ा सा दही खट्टा हो गया तो ठीक है मिलते है आगे आज तो पता नहीं मेरे फ्रेस बहुत अजीब दिख रहा है गर्मी के वाई से ना ग्लोग ही खटम हो गया मैं तो मिल चोड़ दिया अपने फ्रेस से भाई जाओ जैसे रहना है तो इतना टेंशन कॉल लेगा यार तो अब ही देखो सरबत पीने के बाद मैंने धूला ये बरतन कुछ-कुछ नास्ता करने के बाद रह गया था तो ये वही था और अब मेरा हो गया बरतन धूला हुआ तो चलते हैं आगे देखते हैं और क्या-क्या होता है